Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। bihar की धरोहर Amulya library के बारे में जानें। सुनते हैं कहानी गोपाल नारायण पब्लिक लायब्ररी भरतपुरा। कहानी लिखी है Pratham Resource Centre, चित्रांकन Pratham Content Group, प्रकाशन Pratham Education Foundation. कहानी का वाचन Asawari Doshi. Ton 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 ton. इसी आवाज के साथ अंतिम कक्षा की घंटी बजी। सातवीं कक्षा के बच्चे ज्यादा खुश नजर आ रहे थे, मानो इस घड़ी का वो बेसब्री से इंतजार कर रहे हो। जुनैद सर कक्षा में आए। बच्चों से वो कुछ कहते इसके पहले ही बच्चे बोल उठे, सर आज कहानी सुनाइए। जुनैद सर ने पूछा, कैसी कहानी? बच्चे बोले, मजेदार कहानी। जुनैद सर बच्चों से बोले, आज मैं तुम्हें अपने राज्य की एक अनूठी library की कहानी सुनाता हूं। बच्चे थोड़ा चौंक गए, library की कहानी? जुनैद सर ने अपने बैग से कुछ तस्वीरें निकालकर बच्चों की ओर बढ़ाई। बच्चे उन तस्वीरों को गौर से देखने लगे, एक के बाद दूसरी, तीसरी। बच्चों ने पूछा, ये कहाँ की तस्वीर है सर? जुनैद सर ने कहा, ये तस्वीर गोपाल नारायण पब्लिक लायब्ररी भरतपुरा की है। आज मैं इसी library की कहानी सुनाता हूँ। पिछले दिनों मैं वहां गया था। भरतपुरा गांव में प्रवेश करते ही दूर दूर तक हरे भरे खेत दिखाई देते हैं। उन्हीं खेतों के बीच एक ऊंचे टीले पर सरकारी सुरक्षा गार्डों से घिरी library की इमारत नजर आती है। library के साथ साथ भरतपुरा का भी ऐतिहासिक महत्व है। library को गोपाल नारायण सिंह नाम के आदमी ने शुरू किया। इनके पुरखे राजा कंचन अपने वक्त के बहादुर और अकलमंद आदमी थे। उनका परिवार महाराष्ट्र से आकर bihar में बस गया था। वो मुगल बादशाह शाहजहां का समय था। बादशाह के यहाँ उनकी अच्छी इज्जत थी। उनके एक वंशज थे राजा भरत सिंह। उन्होंने ही यहाँ एक किला बनवाया जो भरतपुरा गढ़ के नाम से मशहूर हुआ। सन 1912 में उसी किले में अपने पुरखों एवं कुछ विद्वानों, कला प्रेमी से प्राप्त नायाब किताबों एवं तस्वीरों से library की बुनियाद रखी गई।
वैसे तो library में छपी पुस्तकों, पाँच हजार नायाब चित्रों, 146 प्राचीन मूर्तियों एवं 200 प्राचीन सिक्कों, जिनमें पाल काल के सिक्के भी शामिल है, इन सब का विशाल संग्रह है। किंतु कुछ नायाब तथा महत्वपूर्ण चित्र, कैलीग्राफी के नमूने तथा दस्तावेज ऐसे हैं जो बहुत खास है। इनमें फारसी में खूबसूरत हस्तलिपि में फिरदौसी रचित सचित्र शाहनामा है, निजामी रचित सचित्र सिकंदरनामा, दसवीं सदी की वैसालिस, ग्यारहवीं सदी का सचित्र गुनवेराग, ग्यारहवीं सदी का ही दीवाने हाफिज, अकबर के बेटे दानियल की चित्रकारी खास है। इसके अलावा ग्यारहवीं सदी का हातिमताई, बिहारी सतसई टीका, तुलसीकृत रामायण इस library की गर्व करने लायक कृतियां हैं। इन कृतियों के बीच रहते हुए ऐसा लगता है जैसे आप टाइम मशीन में बैठ निकल गए हैं अतीत की यात्रा पर। इनके एक एक शब्द, एक एक तस्वीर अपने वर्तमान को सामने ले आती है। एक छात्र सुरेश ने आश्चर्य से पूछा, सर, एक गांव में इतनी बड़ी library? जुनैद सर ने कहा, तुम्हारा चौंकना स्वाभाविक है। एक गांव में ऐसी library और उस library में इतने नायाब दस्तावेज किसी को भी हैरान कर सकता है। इसके संस्थापक गोपाल नारायण सिंह के एक वंशज रघुराज नारायण सिंह ने 1956 में एक दानपत्र के जरिए इस library को सार्वजनिक तो बनाया, लेकिन ये शर्त भी रख दी कि पांडुलिपियां भरतपुरा की library में ही रहे और उनके परिवार के उत्तराधिकारी ही इसके सचिव रहे। ये परंपरा आज भी चली आ रही है। इस library ने कई दुख भी झेले हैं। पांडुलिपियों के पन्नों की चोरी, पेंटिंग की चोरी ने इसे गहरे जख्म दिए हैं। इतिहास की सुनहरी यादों और वर्तमान की उदासीनता को लपेटे bihar की धरोहर एक अमूल्य library आप सबको देखना चाहिए। आज हमने तो एक पुस्तकालय की कहानी सुनी, तो कैसी लगी कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारा channel books that speak पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और बहुत सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। हमारी Website www.booksthatspeak.com। फिर मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।